बड़ी खबर आपको राइपुर से बता रहे हैं जहां हनी चैप का पुलेस खुला सकर रहे हैं फेस्बुक से दोस्ती और टीम जाल में फसाकर रेकर वे सिधीर ज्यादा की नगती और पहिया बाहन की वसूली की गई थी बीडी एक्से ज्रॉप आउट की आरोपी और युक्ती प्रीटी के वारी मुलता महिंद गड़ कौरिया की नवासी बताई जा रही आरोपी आरोपी ने एक नग ब्वेजा कार और एक हुंडाई और सोनी की ट्रेलडी जब्त की गई है उसके पास ये अडिशनल एक्सी स्वाइपोर से बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं हनीचाफ मामले में पुलिस का बड़ा खुला साथ एक करोश भी ज्यादा की वसूली की गई थी इस हनीचाफ मामले में चार पहिया वाहन भी वसूला गया था और कुछ ज्वल्डी भी पुलिस में बरामत की है उस्ता तो राइपोर से बड़े ख़बर जहां है जाथ मामले में पुलिस का बड़ा खुला साथ एक करोश भी आदे की वसूली महला आरोपियों दारा की गई थी चार पहिया वाहन भी वसूले गए थे साथ ही आपको बता दे कि पेस्वुक से दोस्ती करती थी यूपिया आरोप गोपाल के हनी चैप मामले से ये मामला बिलकुल ही अलग है उससे कोई लेना देना नहीं है तो बड़ी ख़बर आपको बता रहा है राइपोर से हनी चैप मामले में एक और बड़ा खुला सा जहां एक करोश भी आदे की वसूली इन महला आरोपियों दारा की जा रही थी लेकिन खास बात हम आपको बता दें कि ये हनी चैप गोपाल का जो मामला है उससे बिलकुल अलग है जो जार्च कर रहे हैं अधिकारी उन्होंने भी इस बात को कहा है कि मध्यपरीश गोपाल का जो हनी चैप मामला है उससे इस मामले का कोई लेना देना नहीं है और जो सब्सक्राइबाद में एक करोड से भी अधिक की वसूले उसमें एक व्यक्ति से की है, चार पहिया बाहन दी वसूले थे उसमें सब्सक्राइबाद में एक वसूले एक वसूले तरीके से की जाती थी इस महिला द्वारा, क्या और खुला से हूँ पाए है? जी मुझराद में पिद्वी कर खुलासा किया है, यह पेज़ूक के माध्यम से प्रेंडाल से फटा कर और उसका कुछ फेडियो बनाकर एक वैपारी को इसके द्वारा एक कर दिमान किया था जितने यह चार गाडिया है और कुछ नगत ज्विल्वी इससे बरामात की चारिया और कुछ बैंक के माध्यम से भुटार किया गया था और कुछ लगती राथी जो जब सकी गई है तो इस तरह ही अपने प्रेंडी से मिलकर जासाजी करते हुए वैपारी को पताया है जी, इसके इलावा पुलिस का क्या कहना है जिए है, बोज्त हैं, जिटाराइब कि जो Qalq केहना है कि इसमी उंसे कोई लेना देना जिने एक अलग तरही मामला आया है जि छ़िले, बहुत शुक्रे तो हम जनकारीक लए सकते हूं ऑरणीे वज를 अनला नीक ही